तो हमने बेबी स्वेटर के फ्रंट पार्ट के राइट पोजिशन को त्यार कर लिया है अब हम लिफ पोजिशन को त्यार करेंगे तो हमने गला घटाने के बाद तीन फुल बना लिया है एक दो तीन तीन दिजाइन बना लिया है तो अब हम इसमें बारा फंदे उंगली पेला पेटेंगे और इस पर ऐसे चलाते जाएंगे एक दो तो हमने बारा फंदे पढ़ा लिए अब इन सबी फंदों को हम सीधा बोलेंगे एक पढ़ा बढ़ाई हुए और 6 अथा अथारा फंदे बोले अब देजाइद to अब अर इस बार्टे को हम सिधा बुंदे को हम सिधा बनेंगे और शेस फंदों को हम सिध़ बुल algorithm अब हम रॉंक साइड में हैं तो पहले फंदे को स्लिप करेंगे पांच फंदे को सीधा बुनेंगे दू फंदे को उल्टा बुनेंगे और एक फंदे को सिकंडरी कलर के उनसे उल्टा फिर दू फंदा उल्टा और फिर अठारा फंदे बचे हैं तो सत्रा फंदे सीधा बुनेंगे और लास्ट फंदा उल्टा अब हम फिर राइट साइड में हैं तो 19 फंदों को हम सीधा बुनेंगे 19 फंदों को हमने सीधा बुन लिया अब 3 फंदों को सेकंडरी कलर के उन से सीधा बुनेंगे और फिर शेश जितने फंदे बचे हैं उन्हें प्राइमरी कलर के उन से सीधा अब हम रॉंग साइड में हैं पहला फंदा स्लिप कर लेंगे पाश फंदे को सीधा बुनेंगे उन अपनी और एक फंदा उल्टा दूसरा फंदा सिकंडरी कलर के उन से उल्टा फिर प्राइमरी कलर के उन से उल्टा फिर सिकंडरी कलर के फिर प्राइमरी कलर के और शेश फंदे सीधा बने जाएंगे और लास्ट फंदा उल्टा अब देखे ये हमारी दू धारियां बन गए हैं अब हम बटन होल बनाएंगे तो बटन होल बनाने के लिए हम पर चाल फंदा सीधा बुन लेंगे और फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदो को एक साथ लेंगे और उन हमारी ओर है याने जाले देते हुए सीधा बुन लेंगे तो दिखे हमारे जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए उसे इस फंदो को हम सीधा बुन लेंगे अब जो जिस कलर का दिखाए दे रहा है उसी कलर से हम उसे सीधा बुन लेंगे सबी फंदे सीधे बुने जाएंगे जो जिस कलर का दिखाए दे रहा है उसी कलर से उसे सीधा बुन लेंगे कि अब हम रॉंग साइड में है पहले फंदे को स्विप करेंगे पांच फंदे को सीधा बुने आप Thank you कुन अपनी ओर करेंगे अब दो फंदा से केण्डी कलर से उल्टा एक फंदा प्राइंभी कलर से उल्टा फिर दो फंद से pessimा अब Пढूं आप को लास्ट फंदा उल्टा अब देखिये यहां पर हमने बटन हुल बनाः था ये हमारा बेटन हुल बन गया मैं आ झाख्रोब सक चुछ वाज्ट फंदे सीधे ये कि लाष्ट फंदा उल्टा तो यह हमने तीन धारिया बना ली हैं अब यह चौथी धारी बनने जा लिए सबी फंदे सीधे बनेंगे और इन पांच फंदों में डिजाइन बनेगा तो पहला फंदा 18 फंदे के बाद से पहला फंदा प्राइमरी कलर से सीधा फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर से सीधे फिर एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा और शीज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ पुनेंगे उन अपनी योड एक फंदा से कंडरी कलर से उल्टा तीन फंदे प्राइमरी कलर से उल्टे एक फंदा से कंडरी कलर से उल्टा अब शेस फंदे प्राइमरी कलर से सीधे और लास्ट फंदा उल्टा अब हम सब भी फंदे प्राइमरी कलर के उनसे सीधे पुन लेंगे राउंगसर से साइड के 6 पंदे सीधे रहेंगे बीच के 13 पंदे उल्टे और लास्ट के 10 पंदे सीधे अब हम राइट साइड में हैं 12 पंदा सीधा पुन लेंगे बारा फंदा सीधा बुनने के बाद एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा, फिर तीन फंदा प्राइमरी कलर से सीधा, फिर एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा, फिर एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा, फिर एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा, फिर लास्ट में आठ फंदे बचेंगे तो अभी तक देखिए एक फंदा एक डिजाइन बन रहा था अब यहां पे तीन डिजाइन बनेगा तो यह डिजाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूं अब देखिए हम राइव साइड में हैं पटन हूल बनने के बाद आठ धारियां बन चुकी हैं और हम राइव साइड में हैं तो हम 12 फंदा सीधा बन लेंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा हमने एक डिजाइन कम्प्लीट कर लिया है अब यहां पे हमारा दूसरा डिजाइन सुरू होगा तो एक फंदा हम सेकेंडरी कलर के उन से सीधा बनेंगे फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर के उन से सीधा और सेस फंदे प्राइमरी कलर के उन से सीधा तो हमने लाइन कम्प्लीट कर लिया है अब देखिये फ्रेंट्स यहां पे हमने चार फंदे घटाये थे तो अब हम इस लाइन में चार फंदे बढ़ाएंगे बढ़ाने का तरीका वही है उंगली में ऐसे लपेटेंगे और चार फंदे बढ़ा देंगे उंगली में लपेटेंगे सलाई पैसे चढ़ाएंगे यह दूसरा फंदा तीसरा और ये चौथा तो हमने चार फंदे बढ़ा दिये अब हम रॉंग साइड में हैं तो पहले फंदे को उल्टा बुन लेंगे उल दूसरी ओर करेंगे और नौ फंदे सीधे पहले लाइन में थोड़ी सी परशानी होती है देखिए ये फंदा खुल गया टाइट लेंगे और इसे टाइट कर लेंगे दो तीन चार पाच छे साथ आठ नौ दस दस पंदे हमारे बार्डर के ये हो गया है अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा एक फंदा प्राइमरी कलर से उल्टा तीन फंदा अब हम जुफ प्रिल्स प्रियों तो देखिए, हमारे फंदे पूरे हो गए, दस फंदा ये बटन पट्टी का हो गया, तेरा फंदे में डिजाइन पढ़ रहा है, और साइड के में भी दस फंदे हो गया, यानि जितने फंदे हमने आज दिन पे घट आया थे, वापस बढ़ा लिया है, और ये हमारा धारी ये कम्प्लीट हो गया है, तो दस धारी कम्प्लीट करके ने के बाद बटन होल बनाएंगे, तो दस धारी कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूं, तो देखिए, मैंने दसवा धारी कम्प्लीट कर लिया, अब यहाँ पे इस लाइन में हम बटन होल बनाएंगे, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, तीन फंदे को सीधा बन लेंगे, अब उन को अपनी ओर करेंगे और दो फंदो को एक साथ लेंगे, एक और दो, और दोनों को एक साथ लेते हुए, यह हमने उन अपनी ओर किया है, यानि कि हमने यहां जाली डाल लेंगे, तो बैक लूप से स सीधा फंदा बना लेंगों मैं चोटे बटन के लिए तो आप में अपनी ऊर किया है और एक रही ऑवह कiao अपनी खुमा देंगे तो यह बटन होल बड़ा ओ जाएंगा जब इसको खुलेंगे तो ये बटन होल बड़ा हो जाएगा और तब आप इसमें बड़ा बटन भी लगा सकते हैं लेकिन मैं छोटा बटन लगाऊंगी इसलिए मैं सिर्फ अपनी तरफ करूंगी इसमें एक बार लपेटूंगे ने तो मैंने उन अपनी तरफ किया दो फंदों को एक साथ लिया और बैग लूप से सीधा फंदा बना ले तो यहाँ पे बटन होल बन गया यहाँ जाली दे लिएसे एक फंदा बढ़ा है और यहां दो काई करने से एक फंदा घट गया यानि जितने फंदे थे वापस हमारे पास उतने ही फंदे हो गया तो हमारा बटन हूल बन गया अब देखिये फ्रैंस यहां पर देखिए फंदे बढ़ने के बाद, आस तिन के यह चार फंदे बढ़ाने के बाद इस चार डिजाइन हम हमें बनाया है, एक, दो, तीन और चार, तो चार डिजाइन हम कम्प्लीट करना थींगे लेकिन हर 10 धारी के बाद हमें बटन हूल बनाना है और डिजाइन को आगे बढ़ाना है और हर 11 धारी पर हमें बटन हूल बनाना है तो चार डिजाइन बना के मैं आपको दिखाती हूँ देखेए फ्रैंड्स आस्तिन के बढ़ाने के बाद से 4 डिजाइन बन गया है और गले के बाद से देखिए तो 5 डियान कंप्लीट हो गया है तो जैसे मैंने बैक में बार्डर बनाने के बाद 2 लाइन प्लेन बनाया था उसी तरह अब हमें यहाँ भी 2 लाइन प्रैमरी कलर क के उनसे आगे से सीधा और पीछे से उल्टा बनाना होगा अब हमें इस सेकंडरी कलर का कोई काम नहीं है तो इसे हम काट लेंगे और गाठ लगा लेंगे और अब हम सभी फंदे प्राइमरी कलर के उनसे सीधे बुन लेंगे अब देखिए यहां पे हमारे तीन बटन हूल बने हुए है एक दो तीन और यह बटन हूल बनने के बाद से दो चार छे और यह सात धारी बन गया है और जब लोटते समय हम सीधा भुनेंगे तो आठवा धारी बन जाएगा और दस धारी के बाद से हमें बटन हूल बनाना है यानि चार लाइन बात हम बटन हूल बना लेंगे तो अब हम इस लाइन में सब भी फंदे सीधे बन लेंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे और नौ फंदा सीधा पिर उन अपनी और तेरा फंदा उल्टा तेरा फंदा उल्टा बनने बाद उन दूसरी और करेंगे नौ फंदा सीधा बनेंगे और लास्ट फंदा उल्टा अब हम राइट साइड में हैं और यह हमारा देखिए दो चार चे और आठ धारी बनके त्यार हो गया है अब हम राइट साइड में हैं तो पहले फंदे को स्लिप करेंगे उन अपनी और करेंगे दो फंदा उल्टा उन दूसरी और दो फंदा सीधा उन अपनी और दो फंदा उल्टा अब हम राइट साइड में हैं और अब हम अपना सलाई बदल देंगे अभी तक हमने नौ नंबर की सलाई पे बुनाई की है अब बाडर हम दस नंबर की सलाई पे बुनेंगे तो पहले फंदे को slip कर लेंगे उनको अपनी और करेंगे दो फंदा उल्टा बनेंगे उन दूसरी और दो फंदा सीधा उन अपनी और दो फंदा उल्टा उन दूसरी और दो फंदा सीधा यानि डबल रिब में हम बार्डर बनाएंगे दो फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा का डबल रिब में हम 14 लाइन का बॉर्डर बनाएंगे हम एक भी फंदे घटाएंगे नहीं बस हम अपने सलाई को चेंज कर लेंगे अब हम 9 नमबर की सलाई के को बदल के 10 नमबर की सलाई पे बॉर्डर बनाएंगे अब हम रॉंक साइड में हैं और जो फंदा सीधा दिखाए दे रहा है उसे सीधा बनेंगे अब देखेंगे ये दो फंदे उल्टे हैं तो दो फंदा उल्टा उन दूसरी हो दो फंदा सीधा दिखाए दे रहा है तो दो फंदा सीधा दो फंदा उलटा, दो फंदा सीधा देखिए फ्रेम्स, आप लाइन की हमने धारी बनाय थी और डबल इम में दो फंदा सीधा और दो फंदा उलटा का बार्डर बनाते हुए हमने चार लाइन कम्पलीट कर लिया है अब इस लाइन में हम बटन हूल बनाएंगे पहले फंदे को slip कर लेंगे उन अपनी ओर दो फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा तो देखिए फ्रेंट्स हमने चार फंदा बुन लिया है अब उन को इधर ही रखे रहेंगे क्योंकि हमें बटन होर बनाना है तो अब उन इधर ही रहेगा और हम दो फंदो को एक साथ दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे अगला फंदा उल्टा और फिर जो फंदा सीधा दिखाए दे रहा है उसे सीधा बुन लेंगे और जो फंदा उल्टा दिखाए दे रहा है उसे उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट कर तो देखिए फ्रेंट्स दो फंदा सीधा दो फंदा उल्टा बुनते हुए हम जाली के पास आ रहे हैं तो उन अपनी और करेंगे क्योंकि ये फंदा उल्टा था तो इसे हम उल्टा बुनने गई देखिए हमारा ये बटन होल बनके त्यार हो गया तो ये दो फंदा सीधा दो फंदा उल्टा बुनते हुए ये छठा लाइन कंप्लीट हो गया और हमें टोटल 14 लाइन बनाना है तो 14 लाइन बनाके मैं आपको दिखाते हूं तो देखिए फ्रैंट्स हमने 14 लाइन का बार्डर बना लिया अब हम सभी फंदो को बाइंड आफ कर देंगे जो जैसा बुना हुए देखिए ये उल्टा फंदा है तो इसे उल्टा फंदा बुन लेंगे पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे पेचा लेंगे उन दूसरी ओर देखिए दो फंदे सीधे हैं तो इन्हें हम सीधा बनेंगे पीछे वाले फंदे को आगे वाले पेचा देंगे तो जो जैसा फंदा दिखाए दे रहा है उसे वैसा ही बनेंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चढ़ाते चले जाएंगे और सभी फंदों को बैंड ओफ कर लेंगे अब हम धागा थोड़ा लंबा काटेंगे क्योंकि हमें इससे सिलाई करने है तो देखिए फ्रेंड्स हमारा स्वेटर कुछ इस तरह बनके त्यार हुआ है अब हम इसे उल्टा करेंगे दोनों फ्रेंट वाला पार्ट जो है वो अंदर की तरफ रहेगा इसे उल्टा करेंगे सुई में धागा डालेंगे और झालेंगे और झाल झाल